अदबुत संसेट का नगारा आप देख रहे हैं थेम्स नदी किनाड़े ऑक्सपोर्ट इंग्लेंड से कंटी साइट गौह से अभी देखिए आस्मान की खुबसूर्ती कि यादगारपल और अगले सप्ता ही हम भारत अपने देश जा रहे हैं इस सहर के छोड़ कर तो इसलिए यादगारपल को कैप्चर करना जरूरी था तो मिलेंगे दो हफ्ते बाद अपने देश अपनी मिट्टी अपनी मात्री भूमी में बस कुछी दिन बाद और अभी हम हैं इंग्लेंड में ऑक्सपोर्ट इंवरसिटी के आसपास के किसी गाउं में थेमस नदीगे किनारे हैं अजी मिलते हैं जिंगी के सफर में फिर एक ब्रेक के बाद अपने भारत देश में ठीक है इस तरह से कुछ-कुछ यादगारे यहां के ले लिए जाएं इसलिए मैंना दीगे किनारे आया था आज और फिर मिलेंगे भारत में जल्द ही ठंडी बाहर अच्छी काजी हो गई है साम का समय है और अच्छे डीली टेंप्रेचर है बाहर का आप देख पारे हैं सुन्दर पीछे आसमान का नगारा प्रकृति का खुबसूरत पलो के बीच कहते हैं कि प्रकृति के अंदर जहांक कर देखिए तो जीवन की आपकी बहुत सारे अंसल्जे रहस मतलब अपने अंदर की आत्मा को भी आप जहांक सकते हैं कि दो कभी कभी प्रकृति के नजारे प्रकृति के डेफ्ट में जाने की कोशिस करेंगे जीवन के भ Zoo शार miss अंसे नहीं है ने किसी सीनी दूसरे जीवन में लुट की यगार हैं कि कि यजो तरीर है व माने प्रकृति भी पांचत हमारा हुआ कि बहुत यह इच्छा संगम देखिए पीछे सूर है और इधर मैं चांद को देख पा रहा हूं आपको इस केमरे से दिखाई देगा या नहीं यह देखिए चांद सामने दिख रहा है एक पाइट सा यह एक तरफ चांद और एक तरफ सूर और बीच में इंग्लैंड की लाइफ लाइफ लाइन यूके की लाइफ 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 लाइन कही जाने वाली नदी ठैंस और हम चले फिर आफ वापस अपने गर्ण तब की ओर कि दोस्तों मिलेंगे फिर एक ब्रेक के बाद पीछे का अध्भुत नजारा दिखाता हूं आपको यह दिखिए आस्मान का अध्भुत नजारा कि दोस्तों नजारा दिल्चुत नजारास